डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं 2021 के Nobel prize विजेताओं की। तो जो ये 2021 का Nobel prize है वो संयुक्त रूप से David Card, Joshua Angrist and Guido Imbens को दिया गया है। यह तीनों ही यूएस के निवासी हैं और यह किस लिए उन्हें दिया गया है, तो सब जिसमें David Card है उनको लेबर इकोनॉमिक्स के लिए और जोशुआ Agrist एंड एम्बियंस को एनालिसिस ऑफ कैजुअल रिलेशनशिप के लिए दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं कि अगर हम हिस्ट्री की बात करें कि हिस्ट्री क्या है इकोनॉमिक्स के नोबल की, तो यह इकोनॉमिक्स के नोबल जो है वो स्टार्ट हुआ था, जिस जो ऑफिशियल नेम है इसका है वो सेग्रिस रिस्क बैंक प्राइज़ है, जो अल्फ्रेड नोबेल की मेमोरी में दिया जाता है। यह इस प्राइज़ इस्टेब्लिश हुआ था 1968 में by donation of Sweden central bank, जिसका नाम है स्वेग्रिस रिस्क बैंक। ठीक है, और वह क्यों दिया गया था, तो इस बैंक की जो तीन सौवीं एनिवर्सरी थी उसके लिए इसे दिया गया था। और अवार्ड जो फर्स्ट टाइम अवार्ड किया है वो 1969 में किया गया है और वो 1969 में रैगनर, रैगनर फ्रिश को यह अवार्ड दिया गया था फर्स्ट टाइम। ठीक है, तो ये हिस्ट्री है इसकी। साथ ही साथ इस साल का जो अवार्ड दिया गया है उसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या है, तो हमने बात की है कि संयुक्त रूप से David Card, Angrist and Imbens को यह 2021 का Nobel prize दिया गया है, जिसमें से आधी राशि जो है वह David Card को दी गई है उनके कंट्रीब्यूशन लेबर इकोनॉमिक्स के लिए। साथ ही साथ जो अन्य दिया गया है वह Agrist एंड एम्बियंस को दिया गया है और उनका कंट्रीब्यूशन क्या था, उनका कंट्रीब्यूशन है कैजुअल रिलेशनशिप के लिए और यह एक मैथोलॉजिकल अप्रोच के द्वारा इन्हें दिया गया है। तो आधी राशि जो शेयर की गई है वो Agrist एंड एम्बियंस के द्वारा की गई है, जबकि आधी David Card के लिए दी गई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो David Card को किस लिए यह राशि प्रदान की गई है, तो उनके नेचुरल एक्सपेरिमेंट्स के लिए, उनके नेचुरल एक्सपेरिमेंट के लिए David Card को यह राशि दी गई है या Nobel prize दिया गया है, जिसमें उन्होंने लेबर मार्केट के, लेबर मार्केट का इफेक्ट क्या, लेबर मार्केट पर क्या इफेक्ट होता है मिनिमम वेज, मजदूरी का, इमिग्रेशन का, पलायन का और एजुकेशन का, इसलिए उन्हें दिया गया है। उन्होंने अपनी स्टडी में चैलेंज की थी कन्वेंशनल विजडम थ्योरी को, जिसमें जिस जिसके उनके एनालिसिस से नए हमें एनालिसिस और रिजल्ट्स प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो उनके रिजल्ट में क्या बताया गया है, उनके रिजल्ट में बताया गया है कि अगर हम मजदूरी बढ़ाते हैं, मिनिमम मजदूरी बढ़ाते हैं, तो उससे ज़रूरी नहीं है कि हमें कम जॉब प्राप्त हो। उदाहरण के तौर पे अगर कोई भी वेजेस को बढ़ाता है, जैसे मान लीजिए अगर 300 के थे उसको बढ़ाकर 350 अगर लेबर वेज कर दी जाती है, तो क्या होता है, मजदूरी या जो मालिक होता है वो कम से कम मजदूर, जैसे पहले दो रखता था तो वो एक रखने की कोशिश करेगा, जिससे क्या है एम्प्लॉयमेंट कम होती है। परंतु इस थ्योरी के द्वारा यह सिद्ध किया गया कि यह ज़रूरी नहीं है कि वेज बढ़ाई जाए तो मजदूरी कम हो। ठीक है, इस तरह उन्होंने सिद्ध किया। साथ ही साथ उन्होंने यह भी सिद्ध किया गया किया है कि नए इमिग्रेट्स के आने के या नए पलायन करके लोगों के आने से वहाँ के पूर्व निवासियों को, रहवासियों को कोई हानि होती है। परंतु यह हो सकता है कि पहले से जो इमिग्रेट करके आए थे उन पे कुछ नेगेटिव इफेक्ट दिए दिखे। साथ ही साथ स्कूल के रिसोर्सेज पे भी जो लेबर का प्रभाव पड़ता है वह उनके फ्यूचर के साथ में रिलेट करता है, ऐसा उन्होंने प्रीवियसली थॉट्स को के बारे में बताया है। Agrist एंड एम्बियंस को क्यों प्राप्त हुआ है यह भी हम देखते हैं। तो जोशुआ Agrist एंड एम्बियंस ने क्या सॉल्व किया है, एक मेथोडोलॉजिकल प्रॉब्लम सॉल्व किया है, जिसमें उन्होंने एक प्रिसाइज कंक्लूजन निकाला है जो कॉस्ट एंड इफेक्ट कारक कारण संबंध को सिद्ध किया है, जो नेचुरल एक्सपेरिमेंट से सिद्ध कर पाना मुश्किल होता है। और इस तरह ये एक हमारी सोसाइटी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट बेनिफिट है। तो एम्बियंस और Agrist ने जो नेचुरल एक्सपेरिमेंट से सॉल्व किया है उसको इंटरप्रेट करने के लिए, तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम लें कि अगर किसी ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स की एक साल तक हम एजुकेशन को बढ़ाते हैं, मतलब अगर उसने ग्रेजुएशन किया है तो अगर हम उसे पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए या एक वर्ष और पढ़ने के लिए कहते हैं तो उसके फ्यूचर पे क्या इफ़ेक्ट आएगा, इस बारे में उन्होंने <clears throat> अपने एनालिसिस की है। तो उससे अगर हम एक ग्रुप ऑफ, ये संभव नहीं है कि हम कुछ बच्चों को बोलें या कुछ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को बोलें कि वह एक एक्स्ट्रा साल पढ़ें, तो इस तरह से नेचुरल एक्सपेरिमेंट के द्वारा यह करना संभव नहीं था, परंतु उन्होंने बाय ऑब्जर्वेशन इसे किया है। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर हम केमिस्ट्री में, केमिकल साइंस में बात करें तो हम लिटमस पेपर टेस्ट करके हम बता सकते हैं कि वह अम्ल है या क्षार है। तो परंतु इकोनॉमिक्स में क्योंकि यह एक सोशल साइंस है, यह कर पाना मुश्किल है। तो सोशल साइंस के द्वारा और केवल ऑब्जर्वेशन के द्वारा ये स्टडी की गई है और इस तरह उन्होंने सिद्ध किया है कि एक्स्ट्रा ईयर ऑफ स्कूलिंग का क्या इफ़ेक्ट किसी के फ्यूचर पर होता है, उसको समझाया। तो इस तरह इस साल का जो Nobel prize वह प्राप्त हुआ है, वह प्राप्त हुआ है लेबर इकोनॉमिक्स के लिए, लेबर इकोनॉमिक्स के लिए। ओके, ठीक। तो इस तरह यह प्राप्त हुआ। Thank you.